भारत और चीन के बीच का तनाव अभी भी कम होने का नाम नहीं ले रहा। एक बार फिर चीन की सीमाओं पर हलचल देखी गई है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने ईस्टर्न लद्दाख के पास भारत से जुड़े बॉर्डर के पास हेलीकॉप्टर की हलचल तेज कर दी है। बता दें कि चीन और भारत के मसले को बातचीत कर सुलझाने के सतत प्रयास किए जा रहे हैं। इसी बीच 6 जून को बैठक भी की गई थी, लेकिन इसमें कोई निष्कर्ष नहीं निकला। ऐसे में दोबारा चीन की ऐसी हरकतों से सीमाओं पर तनाव और भी बढ़ सकता है। बताया जा रहा है कि इन हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल लद्दाख के पास इकट्ठा हुए चीनी सैनिकों की मदद करने में किया जा रहा है। हालांकि पिछले 8-10 दिन से बॉर्डर पर दोनों देशों की ओर से हलचल बढ़ी है। ऐसे में चीन लगातार अपनी ताकत को उस और मजबूत करता दिख रहा है। खबरों की माने तो चीनी सीमाओं पर आने वाले हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल पेट्रोलिंग सामान की रिप्लाई के लिए किया जा रहा है। यही नहीं, चीनी सेना लड़ाकू एयरक्राफ्ट भी ईस्टर्न लद्दाख के पास उड़ान भरते देखे गए हैं। हालांकि चीन की ओर से की गई हर एक हलचल का भारत भी बहादुरी से जवाब दे रहा है। हमारी सेना चीनी सैनिकों की हर एक हरकत पर अपनी नजर बनाए हुए है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.